ICC ने corruption के चलते बंगलादेश k्रिकेटर को दो साल के लिए बैन कर दिया गया है गया दोस्तों आप जानते ही है क्रिकेट में गिफ्ट लेना ये illegal माना जाता है ICC में यो guilty पाया है इसी लिए उनको दो साल के लिए बैन कर लिया गया है पूने डेवल्स के लिए आबुधा भी 2020-2021 सीजन में उन्होंने खेला था T10 लिक और उसी में उन्होंने गिल्टी पाया गया उन्होंने ब्रीचेस किया है उन्होंने 2.4.3 जो कंटेक है वो ब्रीचेस किया है उसी के साथ 2.4.6 कंटेक भी ब्रीच किया है उन्होंने उनके साथ को आपरेटर नहीं किया तो इसी वज़े से उनको दो साल के लिए बैन कर दिया गया है वो फिर से 7 एप्रिल 2025 के बाद क्रिकेट में लौट सकता है लेकिर आप अगर बंगलादेश फैंस हो तो नसिर हुसिन के बारे में क्या कहना चाहते हो अब कह सकते हो क्योंकि वो प्रोटेर्शियल था किस किस वज़े से उनको यह केरिया डाउन फाल या आप जानते हो कमेंड में जरूर बताने